दोस्तों, घरेलू उपचार और सुखी जीवन चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। आज की इस वीडियो में जो नुस्खा हम आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं वो दिल की तमाम बीमारियों के लिए एक रामबाण का काम करता है और बहुत ही गजब का नुस्खा है। दोस्तों, यदि हम ये कहें कि जिस घर में ये दवा, ये नुस्खा मौजूद है, उस घर में दिल का रोगी कभी हो ही नहीं सकता। दोस्तों, दिल की बीमारियां क्यों होती हैं, ये इसकी वजह है सबसे बड़ी ये कोलेस्ट्रॉल। कोलेस्ट्रॉल एक ऐसी बीमारी है जिसे जब तक टेस्ट ना कराया जाए इसकी भनक तक नहीं लगती और इसका बिल्कुल भी पता नहीं लगता। ये धीरे धीरे हमारे नसों में जमने लगता है और धीरे धीरे हमारी नसों को ब्लॉक करने लगता है और जब इंसान सीरियस स्टेज में पहुंच जाता है तब टेस्ट कराने के लिए डॉक्टर के पास जाते हैं, तब पता चलता है कि हमारे शरीर में कोलेस्ट्रॉल बढ़ चुका है और दिल की बीमारियों से बीमारियों में मुब्तला हो चुका है और इंसान की मौत कभी भी हो सकती है। ऐसे में डॉक्टर एडवाइस करते हैं कि बाईपास सर्जरी करवा लो या ओपन हार्ट सर्जरी करवा लो, उसमें बहुत खर्चा होता है, लाखों का खर्चा होता है दोस्तों, उसके बावजूद भी पेशेंट ठीक नहीं होता है। दोस्तों, कोलेस्ट्रॉल बढ़ने का जो मुख्य कारण है वो असंतुलित खराब खानपान, आलसी भरा जीवन, मानसिक और शारीरिक तनाव, ये सब कोलेस्ट्रॉल के लेवल को बढ़ाने के लिए काफ़ी है। दोस्तों, आज हम आपके लिए एक ऐसा घरेलू और गजब का नुस्खा लेकर आए हैं जिसके इस्तेमाल से कोलेस्ट्रॉल से लेकर रक्त वाहिकाओं की सफाई कर देगा ये नुस्खा। इस नुस्खे में जो इस्तेमाल होने वाली सामग्री है कोलेस्ट्रॉल लेवल को कम करेंगी, बैड कोलेस्ट्रॉल का नामो निशान मिटा देंगी और जो अच्छा कोलेस्ट्रॉल है उसको कंट्रोल रखेगी और रक्त वाहिकाएं यानी ब्लड वेसल्स उनकी सफाई पूरी तरह से सफाई कर देगी। इसमें जो इस्तेमाल होने वाली चीजें हैं वो है दोस्तों, एक कप अदरक का जूस, ये जो देख रहे हैं आप ये अदरक है, एक कप अदरक का जूस लें, एक कप एप्पल साइडर विनेगर यानी सेब का सिरका लें, ये मार्केट में आसानी से उपलब्ध है, और एक कप लहसुन का रस, ठीक है, और एक कप हमें चाहिए नींबू का रस। ये तीनों चीजें, ये चारों चीजें एक एक कप ले लें। दोस्तों, इनका रस निकालना आसान है। अदरक को छील लें और उसे बारीक टुकड़े काट कर ग्राइंडर में डालकर उसका जूस निकाल लें और इसी तरह लहसुन का जूस भी निकाल लें। अब इसको बनाने की विधि देखते हैं। दोस्तों, ये जो हमने सामग्री आपको बताई है इन्हें एक बर्तन में डालकर धीमी आंच पर उबलने के लिए रख दें और इसको बीच-बीच में हिलाते रहें, थोड़ा सा चलाते रहें ताकि वो नीचे जल ना जाए। अब जब ये मिश्रण गर्म होते होते तीन कप रह जाए तो इसको गैस स्टोव से उतार लें।
इसको स्टोव से उतारने के बाद इसको ढक दें और धीरे धीरे इसको ठंडा होने दें। ठंडा होने के बाद आप इसमें तीन कप शहद मिला लें। तीन कप शहद मिलाने के बाद इसको अच्छे से मिक्स करके कांच की बोतल में भर रख लें और बस दोस्तों, ये अनमोल दवा बनकर तैयार है। इस मिश्रण का आपको हर रोज एक चम्मच खाली पेट सुबह सेवन करना है और उसके आधा या पौने घंटे बाद तक कुछ ना खाएं। उसके बाद आप कोई खाना ले सकते हैं। दोस्तों, परहेज आपको करना है, दारू का सेवन ना करें, नशीली वस्तुओं से बचें, धूम्रपान ना करें और जंक फूड का इस्तेमाल बिल्कुल ना करें, तली हुई चीज़ों का इस्तेमाल ना करें और ज़्यादा तेल घी वाली चीज़ें ना खाएं। दोस्तों, व्यायाम भी करें, सुबह टहलने के लिए बाहर जाएं, घर में योगा कर सकते हैं और वॉकिंग के लिए जा सकते हैं। बस यही आपको एक्सरसाइज करनी है और इस खाने पीने में थोड़ा सा आपको कंट्रोल बरतना है। मैं आपको यकीन दिलाता हूं कि आपके जीवन में कभी भी आपको दिल की बीमारी नहीं होगी यदि आपने इस नुस्खे को इस्तेमाल कर लिया। दोस्तों, यदि हम दूसरी भाषा में कहें कि जिस जिस घर में ये दवा है उस घर में दिल का पेशेंट या दिल का रोगी कभी भी नहीं हो सकता है। ये जरूरी नहीं कि दिल का रोगी ही इसको इस्तेमाल करे, इसे कोई भी इस्तेमाल कर सकता है। इसके साइड इफेक्ट नहीं है। जब भी आप टेस्ट कराएं, कोलेस्ट्रॉल की मात्रा यदि बढ़ी हुई निकलती है तो आप तुरंत इस नुस्खे को बनाएं और इस्तेमाल कर लें। दोस्तों, ये एक ऐसी दवा है जिसके साइड इफेक्ट नहीं है। इससे आप जानलेवा बीमारी से बच सकते हैं और दूसरे लोगों को भी बचा सकते हैं। इसलिए जब भी आप इस नुस्खे को देखें, पढ़ें, सुनें इसके बारे में, तो आप इसको दूसरे लोगों के साथ भी शेयर करें ताकि और लोगों की जान भी इस जानलेवा बीमारी से बच सके। दोस्तों, आज के लिए सिर्फ इतना ही। हम जल्दी फिर लौटेंगे कुछ नए मर्ज और उनके आसान से उपायों के साथ। तब तक आप हंसते रहें, मुस्कुराते रहें और अपना ख्याल रखें। दोस्तों, हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और दूसरे दूसरे लोगों के साथ भी इस नुस्खे को शेयर करें। ठीक है, thank you.